दोस्तों, सत्र 2022-23 में गुरु श्री गोरक्षनाथ कॉलेज ऑफ नर्सिंग में 16 मई से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है। मैं आप सबको बता दूं, इस साल नर्सिंग के सभी कोर्स के लिए Mahayogi Gorakhnath university entrance exam conduct करा रही है। तो अगर आप गुरु श्री गोरक्षनाथ कॉलेज ऑफ नर्सिंग में एडमिशन के लिए फॉर्म का वेट कर रहे थे तो मैं आपको बता दूं, 16 मई से आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, जब आप महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय के ऑफिशियल साइट पे जाएंगे तो यहाँ पर इसकी सूचना आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय का ऑफिशियल साइट है। यहाँ पे 2022-23 के लिए एडमिशन का नोटिफिकेशन दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस नोटिस में सबसे ऊपर ही यहाँ पे मेंशन किया गया है कि एडमिशन प्रोसेस 16 मई 2022 से स्टार्ट हो रहे हैं। और इसके साथ ही साथ महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय में इस नए सत्र में जितने भी कोर्स अवेलेबल हैं उन सभी की डिटेल्स यहाँ नीचे दी गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नर्सिंग फैकल्टी में ANM, GNM, BSc nursing, post BSc nursing और एमएससी नर्सिंग के कोर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इन सभी कोर्स की यहाँ पे ड्यूरेशन दी गई है और इसके साथ ही साथ यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दी गई है। अगर मैं आपको एएनएम कोर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एएनएम कोर्स के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वह है कि आपको क्लास ट्वेल्थ आर्ट या साइंस स्ट्रीम में पास होना कंपलसरी है। वहीं जीएनएम का कोर्स करने के लिए आपका ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम होना चाहिए और इसके साथ ही साथ इंग्लिश सब्जेक्ट भी होना कंपलसरी है। वहीं बीएससी नर्सिंग के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, twelfth passed with physics, chemistry and biology. वहीं आगे आप देख सकते हैं पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग का कोर्स करने के लिए जीएनएम कोर्स करना कंपलसरी है और इसके साथ ही साथ एमएससी नर्सिंग का कोर्स करने के लिए बीएससी नर्सिंग कोर्स करना कंपलसरी है। और दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे सभी कोर्स के फ़ीस भी बताए गए हैं। एएनएम कोर्स के लिए जो फ़ीस है वो है इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये पर ईयर, यानी कि एक साल का इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये। वहीं जीएनएम कोर्स के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये, बीएससी नर्सिंग के कोर्स के लिए एक लाख पाँच हज़ार रुपये। इसी तरह आप जितने भी कोर्स हैं उसके आप फ़ीस यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों, इस साल महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय में ये सभी Paramedical कोर्सेज भी यहाँ पे कराए जा रहे हैं और इसके साथ ही साथ यहाँ पे इन सभी कोर्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बताई गई है और उनके फ़ीस की डिटेल भी यहाँ पे दी गई है। अगर बात करें डिप्लोमा इन डायलिसिस टेक्नोलॉजी की तो इसकी जो एक साल की फ़ीस है वो है पचपन हज़ार रुपये और बाकी के आप फ़ीस यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों, गोरखपुर विश्वविद्यालय की तरह ही यहाँ पर भी बीएससी एग्रीकल्चर के कोर्स कराए जा रहे हैं।
जिसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं कि इंटरमीडिएट पास होना चाहिए विथ मैथमेटिक्स, बायोलॉजी या फिर एग्रीकल्चर से। यहाँ पे बीएससी एग्रीकल्चर के लिए जो टोटल फीस है एक साल की वो है पचास हज़ार रुपये। और दोस्तों इसके साथ ही साथ एलाइड हेल्थ साइंसेज डिपार्टमेंट में BSc biotechnology, BSc biochemistry, BSc microbiology के कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ साथ पूरे एक साल की फ़ीस बताई गई है। अगर बात करें बीएससी बायोटेक्नोलॉजी कोर्स के लिए तो आप देख सकते हैं एक साल की जो फीस है वो है पच्चीस हज़ार रुपये। और बाकी के भी जो दोनों कोर्स हैं उनके लिए जो फीस है वो भी पच्चीस हज़ार रुपये है एक साल की। और आगे आप देख सकते हैं कि Pharmacy आयुर्वेदा के भी यहाँ पे कुछ कोर्स अवेलेबल हैं, जिसमें है बी फार्मा जो कि चार साल का है और डी फार्मा जो कि दो साल का है। तो बी फार्मा कोर्स के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे twelfth pass with physics, chemistry, biology या फिर मैथमेटिक्स। और इसकी जो फ़ीस है वो है पचासी हज़ार रुपये पर ईयर। और इसकी जो एक साल की फ़ीस है वो है पचपन हज़ार रुपये। और इन सभी कोर्स के साथ साथ यहाँ पे कॉमर्स एंड मैनेजमेंट डिपार्टमेंट में बीकॉम, बीबीए और एमबीए के भी कोर्स अवेलेबल हो चुके हैं। इन सभी कोर्स की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है और साथ ही साथ पूरे एक साल की फ़ीस भी यहाँ पे बताई गई है। और दोस्तों यहाँ पे आगे आप देख सकते हैं स्पष्ट लिखा हुआ है कि इस नए सत्र में महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय में जितने भी एडमिशन होंगे वो सभी कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के आधार पर होंगे। यानी कि ये जो विश्वविद्यालय एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करा रही है उसी के आधार पर ही सारे एडमिशन होंगे, यानी कि नीट के एग्ज़ाम से कोई मतलब नहीं है। जो आप अक्सर कमेंट बॉक्स में पूछा करते हैं कि क्या नीट के एग्ज़ाम के बेस पे एडमिशन होगा, तो अब ये क्लियर हो चुका है कि यहाँ पे जो भी एडमिशन होगा वो कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के बेस पर होगा। तो आई होप आप सभी के मन में जितने भी डाउट्स थे वो सब अब क्लियर हो चुके होंगे। तो दोस्तों जैसा कि वीडियो के शुरू में ही मैंने आपको बताया कि इस नए सत्र 2022-23 के लिए एडमिशन प्रोसेस 16 मई 2022 से स्टार्ट हो रहा है। तो जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट होगा तो फॉर्म कैसे भरना है स्टेप बाय स्टेप एक वीडियो बना करके मैं अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो फॉर्म भरने से पहले आपको वो वीडियो एक बार ज़रूर देख लेनी है, जिससे आपको फॉर्म भरते समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों ये था महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय के सत्र 2022-23 में एडमिशन से रिलेटेड नोटिस, जिसमें मैंने आपको बताया कि जो एडमिशन प्रोसेस है इस यूनिवर्सिटी का वो 16 मई 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर आप भी इस नए सत्र में महायोगी गोरक्षनाथ विश्वविद्यालय में फॉर्म अप्लाई करने वाले हैं तो आप अपने सभी ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को तैयार रखें। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं मिलता हूं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।